Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, आपने गौर किया होगा कि जब हम लोग सेम CC के बाइक और scooter को आपस में कंपेयर करेंगे, जैसे कि 100 CC का बाइक वर्सेस 100 CC का scooter या फिर 125 CC का बाइक वर्सेस 125 CC का scooter, तो आप अक्सर देखोगे कि जो बाइक का माइलेज होता है वो scooter के मुकाबले ज़्यादा होता है। तो आखिर ऐसा क्यों होता है जबकि दोनों में सेम CC का इंजन है? इसी के बारे में आपको आगे इस video में बताऊंगा, तो वीडियो को पूरा देखें और अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर ले। अब फ्रेंड्स, बाइक का माइलेज ज़्यादा होने का तीन वजह है। पहला है transmission सिस्टम, दूसरा है व्हील साइज और तीसरा है डिजाइन। सबसे पहले हम लोग transmission सिस्टम की बात करते हैं। अब देखिए, transmission सिस्टम को आसान लफ्जों में कहना हो तो चाहे बाइक हो चाहे scooter हो, उसका जो इंजन power प्रोड्यूस करता है वो power जो बाइक और scooter का जो पीछे चक्का है वहां तक पहुंचता है, जिससे कि जो पीछे का चक्का वो घूमता है और बाइक और scooter आगे की तरफ मूव करता है। तो power को जो पहुंचाता है वो है हमारा transmission सिस्टम, जिसे हम लोग बाइक में Gearbox भी कहते हैं। अब देखिए, होता यह है कि बाइक के केस में हमें manual transmission सिस्टम यहाँ पे होता है, यानी कि first gear, second, third, fourth, fifth, six gear हम मैनुअली लगा पाते हैं बाइक में। लेकिन scooter में ऐसा नहीं होता है, वहां पे होता है CVT, यानी कि कंटिन्यूअस वेरिएबल transmission. और इसे हम लोग आसान लफ्जों में समझना हो तो यहाँ पे कोन पुली का अरेंजमेंट होता है, साथ साथ यहाँ पे बेल्ट भी होता है। और scooter में जैसे जैसे speed इंक्रीज हो जाता है, जो बेल्ट होता है वो पुली के अराउंड स्लाइड करते जाता है और इससे हम लोगों को जो speed है वो हमारे scooter का बढ़ते जाता है। अब दिक्कत ये है कि यहाँ पे जो CVT है वो कंटिन्यूअस होता है और automatic भी होता है। यहाँ पे rider का किसी भी तरह का कोई कंट्रोल नहीं होता है। अपनी जो scooter है वहां पे जो Gearbox सिस्टम उसमें rider का कोई भी कंट्रोल होता नहीं है। अब देखिए, scooter के ऊपर में लोड कितना है, उसका speed कितना है, वो किस राइडिंग कंडीशन में चलाया जा रहा है, रोड कैसा है, ये सबको, इन सब का जो scooter का सिस्टम है उसको कोई मतलब नहीं होता। उसको सिर्फ मतलब होता है कि rider ने थ्रॉटल किस तरह से दिया है, कितना एक्सेलेरेटर दिया, और उसी के अकॉर्डिंग जो scooter का सिस्टम है, जो CVT सिस्टम है, वो रिस्पॉन्ड करता है। अब देखिए, नॉर्मल राइडिंग कंडीशन में तो ये बेहतर काम करता है, लेकिन कई बार ऐसे जो राइडिंग कंडीशन होते हैं वहां पे ये सही से काम नहीं करता है, या फिर उसकी जो एफिशिएंसी है वो बाइक के मुकाबले कम होती है। और ये भी देखा गया है कि जो CVT होता है उसकी जो एफिशिएंसी है वो manual transmission के मुकाबले 80% होती है, यानी कि 20% कम होती है। अब इस वजह से क्या होता है कि कई बार scooter का जो CVT transmission सिस्टम है वहां पे power का लॉस होता है, जो फ्यूल की एफिशिएंसी है उसका लॉस होता है, जो इंजन जितना power प्रोड्यूस करता है वो सारा का सारा power पीछे चक्के तक नहीं पहुंच पाता है। इन शॉर्ट जो माइलेज है वो हमें कम देखने को मिलता है। लेकिन ऐसा केस बाइक के साथ नहीं होता है, क्योंकि यहाँ पे क्लच भी होता है और यहाँ पे हम मैनुअली अपने खुद से जो हमारा गियर है उसे भी चेंज कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे manual transmission होता है। जैसे कि आप यहाँ पे भी देख सकते हो, ये हमारे पास एक बाइक के Gearbox का शाफ्ट है। अब यहाँ पे आप देख सकते हो कि आप अलग अलग साइज का आपको गियर दिखाई दे रहा है, और इस वजह से अलग अलग गियर पे first gear, second gear, third gear, fourth gear, अलग अलग गियर पे जो गियर रेशियो होता है वो अलग अलग होता है।
और इसे जो rider है वो पूरी तरह से कंट्रोल कर पाता है। अब अगर अच्छा rider है तो उसे पता होता है कि राइडिंग कंडीशन कितना है, अभी speed कितना है, अभी रोडिंग रोड का कंडीशन कैसा है, लोड कितना है, और उसके अकॉर्डिंग अगर वो सही तरीके से सही speed पे और सही गियर पे अपनी bike को चलाए। साथ ही साथ अगर मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे चूंकि आप देख सकते हो क्लच भी है, तो अगर क्लच को भी सही से यूज करें तो इससे होता यह है कि चूंकि पूरी तरह से मैनुअली कंट्रोल होता है Gearbox सिस्टम पे, इसलिए bike से हमें ज़्यादा mileage देखने को मिलता है। और कंट्रोल इस हद तक होता है कि अगर हम लोग किसी भी एक bike का एग्जांपल ले और अगर उसे दो अलग-अलग rider चलाए तो एक rider जिसका राइडिंग स्किल बेहतर है और उसे पता है कि किस speed पे कौन से गियर पे चलाना है और क्लच को कैसे यूज करना है, तो वो उस bike से ज़्यादा mileage निकाल पाता है। अगर दूसरा rider जिसे ये सब नहीं पता होता है तो उसको mileage कम मिलता है। लेकिन scooter में ऐसा कोई सीन नहीं है, scooter में पूरी तरह से थ्रॉटल ही ज़्यादा डिपेंड करता है और हम ब्रेक किस तरह से यूज़ कर रहे हैं उस पर ही डिपेंड करता है। तो मैं आपको बताऊं कि चूंकि मैनुअली इतना ज़्यादा कंफर्ट होता है bike के साथ, इसलिए bike में हमें ज़्यादा mileage देखने को मिलता है। इंजन के CC का क्या मतलब होता है, bike किस speed पे कितने गियर पे चलानी चाहिए, क्लच दबाकर bike चलाने से क्या नुकसान होता है और bike चलाते समय कौन सी 10 गलतियों को नहीं करना चाहिए, इन सब के ऊपर मैंने डिटेल video बनाया है। सारे ही वीडियोस का लिंक मैं आपको इस video के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप उन वीडियोस को जरूर से देखें, आपका जो राइडिंग स्किल है वो बहुत ही बेहतर हो जाएगा। चलिए अब जो दूसरा पॉइंट है वो है व्हील साइज। आपने भी गौर किया होगा कि जो bike का व्हील यानी कि चक्का होता है वो बड़ा होता है और जो scooter का चक्का होता है वो छोटा होता है। अब मैं इस चीज़ को दो एग्जाम्पल लेके आपको बताता हूं यहाँ पे। चलिए देखिए, हम लोग यहाँ पे मान लेते हैं कि जो साइकिल है, ये जो व्हील है, हम मान लेते हैं कि ये bike यानी कि Motorcycle का व्हील है जो कि बड़ा है, ठीक है। और दूसरा हम इसे मान लेते हैं कि ये हमारा जो scooter है उसका व्हील है जो कि छोटा है। अब सबसे पहली बात तो ये है कि अगर आपने कभी गौर किया होगा तो आपने देखा होगा कि जो bike का चक्का होता है वो ज़्यादा फ्रीली मूव कर पाता है और जो scooter का चक्का है वो bike के मुकाबले कम फ्रीली मूव करता है। अब यहाँ पे जो मेन पॉइंट है वो है डायमीटर का। चूंकि ये बड़ा होता है, इसका डायमीटर ज़्यादा होता है और ये छोटा होता है। अब जब एक बार ये चक्का घूमता है, जब इंजन power प्रोड्यूस करता है फिर पीछे चक्के तक भेजता है हमारे scooter के, उसके बाद जब ये व्हील एक बार घूमता है तो ये जो व्हील है वो कम डिस्टेंस ट्रैवल करता है, क्योंकि इसका डायमीटर कम होता है इसलिए ये कम डिस्टेंस ट्रैवल करता है। लेकिन हमारा जो bike है उसके साथ ऐसा नहीं होता, क्योंकि यहाँ पे व्हील बड़ा होता है, डायमीटर बड़ा होता है, तो ये जब एक बार घूमता है तो ये ज़्यादा डिस्टेंस ट्रैवल करता है और इस वजह से भी जो bike का mileage है वो scooter के मुकाबले थोड़ा ज़्यादा आपको देखने को मिल जाता है। चलिए अब हम लोग अब तीसरे पॉइंट की बात करें, जो कि तीसरा पॉइंट है वो है डिज़ाइन। हम लोग एर्गोनॉमिक भी इसे कह सकते हैं। तो अगर आप हम लोग bike और जो scooter के डिज़ाइन की बात करें तो अगर हम लोग खास करके फ्रंट पैनल की बात करें तो चूंकि scooter में आप देख सकते हो कि हेडलाइट का वाइजर होता है, फ्रंट पैनल होता है, फ्रंट नोज होता है और वो ज़्यादा चौड़ा होता है और वो ज़्यादा स्पेस लेता है, इसलिए जब हाई speed पे scooter को चलाया जाता है तो सामने से जो हवा आता है वो हवा उसे रजिस्ट करता है, वो हवा उसे पीछे की तरफ धकेलता है। और चूंकि इसका डिज़ाइन कुछ इस तरह से होता है कि वो उसे काट के अच्छी तरह से नहीं निकल पाता है और ज़्यादा ही हवा का प्रेशर होता है और इस वजह से भी स्लाइटली बहुत ही कम लेकिन mileage में फ़र्क पड़ता है। लेकिन अगर हम लोग bike की बात करें तो bike में इस तरह का प्रॉब्लम नहीं आता, उसका डिज़ाइन कुछ इस तरह से रहता है कि वहाँ पे जो सामने से आने वाला विंड है, जो हवा है, उससे बहुत ज़्यादा इंपैक्ट नहीं पड़ता है, वो ज़्यादा बेहतर तरीके से, और चूँकि डिज़ाइन और एर्गोनॉमिकली इतना बेहतर होता है bike की, यहाँ पे वो ज़्यादा बेहतर तरीके से हाई speed में भी आगे की तरफ निकल पाता और इस वजह से भी जो bike का mileage है वो कुछ हद तक इंप्रूव हो जाता है। अब मैं आपको यहाँ पे एक और पॉइंट बता दूं कि कभी अगर आपने कभी गौर किया होगा कि अगर आप ट्रैफिक पे जाम में फंसे हुए हैं तो अगर आपके बगल में scooter आप bike में है तो आप गौर करोगे कि जैसे ही ट्रैफिक खुलता है तो जो हमारा bike जो scooter है वो ज़्यादा तेज़ी से निकल पाता है, चूँकि वहाँ पे CVT होता है। लेकिन अगर आप थोड़ा सा टाइम ले लोगे तो bike जो है वो उस चीज़ को कवर कर लेता है, क्योंकि यहाँ पे manual transmission होता है और आगे जाके वो उसे बीट भी कर सकता है आसानी से। और इससे ये भी मालूम चलता है हमें कि जो bike का Top speed है वो हमेशा आप देखोगे कि scooter से ज़्यादा होता है। कभी अगर आप हाईवे में चलाओगे तो आप गौर करोगे कि जब bike फुल गियर पे होता है, टॉप गियर पे, चाहे चार गियर हो, चाहे पांच गियर हो, चाहे छह गियर भी होता है बहुत सारे बाइक्स में, तो अगर टॉप गियर में चलेगा तो वो आसानी से scooter को बीट कर पाता है, क्योंकि यहाँ पे manual transmission होता है और जो manual transmission है उसके ऊपर में rider का पूरी तरह से कंट्रोल होता है। तो फ्रेंड्स ये कुछ वजह थे जिसके वजह से आप अक्सर देखोगे कि जो bike का mileage है वो scooter से बेहतर होता है। वैसे आपका इसके बारे में क्या सोचना और आपके पास bike या scooter में से कौन सा है और आपको अपनी गाड़ी से कितना mileage मिलता है, ये आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। और इस तरह का अगर आपका कोई भी डाउट है, कोई भी क्यूरी है तो आप कमेंट करके जरूर बताएं, मैं उसके ऊपर में भी video बनाने की कोशिश करूंगा। तो उम्मीद करता हूं कि इस video में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। Video अच्छा लगा हो तो video को लाइक और शेयर जरूर कर दे। Video के बारे और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर ले। मिलते हैं अगले video में। Thanks for watching this video. Good bye.